बॉनिंग आज का हमारा टॉपिक है हीट फिर्म क्लास 7 साइंस इसमें हमने कर रिवाइस किया था थोड़ा सा आज हमें पढ़ना है प्रिकॉशन्स फॉर कलिनिकल थर्मोमेटर को यूज करते तो हमें क्या प्रिकॉशन्स यूज करनी चाहिए किन चीजों का हमें द्यां रख पर तो ऐसा नहीं करना चाहिए क्योंकि कल निकल थर्मोमेटर सिर्फ हमारी बॉड़ी का टैंपेचर नोट करने के लिए बना है आज सो एबॉइड कीपिंग दा थर्मोमेटर इन सान और नियर एफलेम इट में ब्रेक कहते हैं कि थर्मोमेटर को सान या किसी भी जहां पर आग जल रही हो या गैस वैसे उससे दूर रहना चाहिए यह क्या हो सकते हैं यह तूट सकता है अब प्रिकॉशन्स फॉर लेबॉटरिकल थर्मोमेटर यूज करने के लिए क्या प्रिकॉशन्स है इन अडिशन तो प्रिकॉशन नीडेड वाइल रीडिंग या क्लिनिकल थ यूज करोंगे लब और सारी यूज करोंगे अपको क्या करना है यूज करना और यूज करना मैं इस ओ सीदी स्ट्रेट पकड़ना है उसको बब should be surrounded from all sides by the substance of which the temperature is to be measured. कैते जो bulb है from all sides by the substance of which the temperature कैते जो bulb है वो पूरा उससे surround होने चाहिए, पूरा उससे गेरा रहने चाहिए, जिस भी चीज का आपको temperature note करना हो, the bulb should not touch the surface of the container. कैते उसको क्या करना है कि container उसके अंदर तो रखना है, बट container के साथ वो टैच नहीं करना चाहिए, जैसे इस picture में दिखाया गए, इन्होंने कैसे पकड़ा, सीधा पकड़ा thermometer, बट thermometer का जो बलब है, वो इन्होंने पानी में ढाला है, बट जो बलब है, वो थोड़ा सा गिला से उपर की दरफ है, हलका सा इन्होंने उपर पकड़ा, उसको टैच नहीं करते हैं दिया है, तो आपको भी ऐसे ही करना है, फिर ए, transfer of heat, transfer of heat में आपने क्या पढ़ा था, conduction, the transfer of heat in solids usually takes place by this method, कहते हैं, solids में जब भी transfer of heat होती है, तो किस मेथर से होती है, conduction से, suggestions that allow heat to pass through them quite easily are called conductors, कहते ही, जिन चीजों में heat pass होती है, आसानी से उसको हम बोलते है, conductor, और जिन में नहीं pass होती है, उनको बोलते है, insulator, the suggestions that allow heat to pass through them are called conductors of heat, इसकी example है, जैसे iron, copper and aluminum, इसको हम बोलते है, conductors, क्योंकि इन में आसानी से heat pass होती है, तो जिन में नहीं pass होती है, उनको बोलते है, insulator, for example, plastic wood, जैसे plastic है, या लकड़ी है, उसमें heat pass नहीं होती है, कल हम पढ़ेंगे convection,